जय हिंद दोस्तों, DElEd Entrance Exam 2023 का जो है आपका पूरा ऑफिशियल अपडेट आ चुका है, डेट आ चुकी है। आपकी जो पाली होगी, प्रथम पाली में होगी, द्वितीय पाली में होगी, ये सारी चीजें आपको बताएंगे और Exam centre में क्या-क्या लेकर के जाना है वो भी बताएंगे। और जो हमारी भारत सीरीज चलने वाली थी यूट्यूब पर, वो एक नए चैनल पर चलेगी जो टीचर्स को डेडिकेटेड है, उसके बारे में भी आपको बताएंगे। तो चलिए सबसे पहले जान लीजिए DElEd Entrance Exam कब होगा। ऑफिशियल अपडेट बिल्कुल इसकी आ चुकी है, तो डेट वगैरह यहाँ पर हम लोग फटाफट देख लेते हैं। सबसे पहले देखिए इसकी ऑथेंटिसिटी जानते हैं, क्या ये खबर सच्ची है या नहीं है। तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूं दूसरी जगह। यहां पर आ जाइए, देखिए ई पेपर प्रभात खबर मैंने खोल रखा है। इस पर जब आते हैं तो आप यहां साफ-साफ देख रहे हैं, आज 18 मई 2023 का ये डेट है और पटना सिटी का ये जो है हमारा है। इस पर अगर आप नीचे आते हो, मैंने पूरा ई पेपर खोला, मुझे कई जगह से व्हाट्सएप पर मॉर्निंग से मिला, लेकिन मैंने इस पर भरोसा नहीं किया, आपने भी नहीं किया होगा। लेकिन जब यहां पर आते हैं ई पेपर प्रभात खबर में और यहां नीचे आते हैं तो आप यहां पर ये वाली नोटिफिकेशन देखो, वही चीज है, है ना, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा, और यहां पर आपका प्रथम पाली द्वितीय पाली वही सारी चीजें दे रखी है। तो चलिए ये बिल्कुल ऑथेंटिक है और आपकी जो है एग्जामिनेशन हो रही है। अब यहां पर देखिए पूरा डिटेल आ गया है, इसको गौर से थोड़ा सा यहां समझिए, आप समझने का प्रयास कीजिए, ठीक है। चलिए इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं और जूम करके यहां पर चीजों को समझाते हैं आपको, थोड़ा सा बीच में लाते हैं इसको। अब यहां पर देखिए, यहां पर साफ-साफ दे रखा है, यहां पर साफ-साफ दे रखा है आपका कि ये जो है आपकी एग्जामिनेशन कब से कब तक होगी। तो याद रखिएगा आपकी एग्जामिनेशन जो हो रही है वो आपका 5 जून से स्टार्ट हो रही है, 5 जून 2023 से ये स्टार्ट हो रही है। और कब तक चलेगी ये आपकी, तो 5 जून से ये स्टार्ट होगी और ये आपकी चलेगी 15 जून तक। तो सवाल क्या उठता है, इतने दिनों तक आपकी एग्जामिनेशन होगी? नहीं, आपकी एग्जामिनेशन सिर्फ एक दिन होगी, लेकिन इस बीच में 5 जून से 15 जून तक एग्जामिनेशन स्टार्ट हो रहे हैं ऑनलाइन। तो आपका कब होगा, ये आपका जो है अब एडमिट कार्ड पर लिखा होगा। अब देखो प्रथम पाली द्वितीय पाली में ये एग्जामिनेशन चलेगा। रिपोर्टिंग टाइम यहां पर दिया हुआ और गेट क्लोजिंग टाइम दिया हुआ। अगर जिसका प्रथम पाली में होगा उनको मॉर्निंग में 8:30 बजे अपना सेंटर पर पहुंचना होगा, और जिनका जो है द्वितीय पाली में होगा वो एक बज के तीस मिनट पर अपने सेंटर पर पहुंच जाएंगे, ठीक है। और गेट क्लोज का होने का जो टाइमिंग होगा वो 9:30 बजे तक, और यहां पर जो गेट क्लोज का टाइम होगा वो दो बज के तीस मिनट तक गेट क्लोज होने का टाइम होगा। और टेस्ट टाइम जो होगी वो 10 बजे से लेकर के आपकी बारह बज के तीस मिनट तक, यानी ढाई घंटे का जो है आपका पेपर होगा, 2.5 आवर्स का पेपर होगा। 120 नंबर का, 120 मार्क्स का जो है यहां पर आपका पेपर होने वाला है और कोई भी नेगेटिव मार्किंग यहां पर नहीं होने वाली है। अब सवाल उठता है Exam centre में क्या-क्या लेकर के जाएं सर, ये भी बता देते तो बहुत अच्छा हो जाता। तो चलिए Exam centre पर क्या-क्या लेकर के जाना है वो हम आपको यहां पर बता देते हैं, ठीक है। फटाफट आ जाइए, Exam centre पर क्या-क्या लेके जाना है, पहले इन सबको थोड़ा सा इरेज कर लेते हैं। अब देखिए Exam centre पर क्या-क्या लेकर के जाना है इसको देख लेते हैं हम यहां पर, ठीक है।
देखिए यहाँ पर गौर से मैं आपको पूरा चीजें यहाँ पर समझा रहा हूं, बिल्कुल एक वीडियो आप देख लो, इससे ज्यादा आपको कुछ भी नहीं देखना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आवश्यक निर्देश दिया हुआ है, आपको क्लियरली नहीं दिख रहा होगा, मैं पढ़ के सुनाता हूं, ठीक है। इसमें साफ साफ कह रहा है कि आवेदन के साथ अपलोड किए गए फोटो की पासपोर्ट आकार का रंगीन फोटो को मूल प्रवेश पत्र के निर्धारित स्थान पर चिपकाकर साथ में लाएंगे, जिससे परीक्षा कक्ष में वीक्षक को जमा करना होगा। मूल प्रवेश पत्र की छाया प्रति अभ्यर्थी अपने पास सुरक्षित रखेंगे। तो आवेदन के साथ अपलोड किए गए फोटोग्राफ की जो पासपोर्ट आकार है, आपने जब एप्लीकेशन दिया था उस समय जो फोटो था वो आपने जब अपलोड किया था, है ना, वो फोटो को मूल प्रवेश पत्र के निर्धारित स्थान पर चिपका कर जो आपका एडमिट कार्ड आएगा उसमें एक जगह खाली होगी, वहां पर वही रंगीन फोटो को जो आपने फॉर्म भरते समय फिल किया था उसको दोबारा से यहां पर जो स्थान होगा जहां पर लिखा होगा कि यहां चिपकाना है उस जगह चिपका करके आप उसको ले जाएंगे, है ना, और जिसे परीक्षा कक्ष में वीक्षक को जमा करना होगा। तो दो एडमिट कार्ड आपका निकलेगा, है ना, जिसमें से एडमिट कार्ड जो होगा उसमें एक एडमिट कार्ड में आपका क्या होगा कि वहां पर आपको फोटो लगा करके उसको जमा करना पड़ेगा। मूल प्रवेश पत्र की छाया प्रति अभ्यर्थी अपने पास सुरक्षित रख लेंगे। कहने का मतलब है एडमिट कार्ड एक ही आएगा, उसका आप जीरोक्स करा लेंगे, जीरोक्स करा के आप अपने घर पे एक रख के जाइएगा। दूसरा ओरिजिनल वाला में दो लेके जा सकते हैं, एक में जिसमें आपको एग्जाम देना है, दूसरा जो निकालेंगे आप तो उसमें से एक कॉपी में आप क्या करेंगे उसको उसमें फोटो चिपका के जमा कर देंगे। तो एक घर पे रखना है, एक पास में लेके जाना है और एक कॉपी ले जाना है, जिससे आप क्या करोगे फोटो चिपका करके जमा कर दोगे। जमा करने के बाद भी एडमिट कार्ड आपके पास दो दो कॉपी रहेंगे, है ना। अभ्यर्थी को वैध और मूल फोटो पहचान पत्र यथा निर्वाचित पहचान पत्र, आधार कार्ड, कुछ भी आप ले सकते हो, चाहे पहचान पत्र ले जाओ या फिर आधार कार्ड ले जाओ या फिर बैंक अकाउंट का पासबुक है, पासपोर्ट है, ड्राइविंग लाइसेंस है, फोटो युक्त कोई भी राशन कार्ड है, सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त अन्य फोटो है ना युक्त जो पहचान पत्र है, उसमें से कुछ भी आप लेकर के जा सकते हो। प्रवेश पत्र पर बिना फोटो चिपकाए और बिना वैध फोटो पहचान पत्र के अभ्यर्थी को बिल्कुल भी एग्जाम में बैठने नहीं देगा। अगर आप फोटो भूल करके घर में आ गए तो आपको बिल्कुल भी बैठने के लिए नहीं दिया जाएगा। इसके अलावा आप देख लीजिए, प्रवेश पत्र पर अंकित तिथि, स्थान और समय पर पहुंचना है, अन्यथा परीक्षा केंद्र पर उपस्थित होंगे, यानी परीक्षा केंद्र पर समय पर पहुंचना है, जहां बोला जाए वहीं पर जाना है। निर्धारित समय पर परीक्षा केंद्र के गेट बंद हो जाने पर अभ्यर्थी प्रवेश की अनुमति नहीं दी जाएगी। अगर टाइम पर जो टाइमिंग है प्रथम पाली की कि साढ़े नौ बजे गेट बंद होगा, अगर आप नौ पैंतीस में पहुंचोगे तो पांच मिनट लेट भी पहुंचोगे तो जमा आपको अंदर जाने नहीं दिया जाएगा, दो मिनट लेट भी पहुंचोगे तो नहीं शायद दिया जाएगा। इसीलिए आप जो है साढ़े आठ बजे तक ही पहुंच जाएं तो ज्यादा अच्छा है, ठीक है। दूसरी बात यहां पर देखिए, अभ्यर्थी के साथ लेखन सामग्री तथा पेंसिल, बॉल पॉइंट पेन अवश्य लेकर आएंगे। आप जो आप जो रफ करोगे ना, वो आप क्या करना, पेंसिल या फिर पेन आप लेकर के जाओगे। कोई भी रफ पेपर या अन्य सामग्री लाना वर्जित है, सिर्फ पेंसिल और पेन लेके जा सकते हो। परीक्षा कंप्यूटर पर होगी यानी सीबीटी होगी, और अभ्यर्थी को यूजर नेम और पासवर्ड जो कि परीक्षा केंद्र पर परीक्षा प्रारंभ के 10 मिनट पूर्व अभ्यर्थी को आवंटित किए जाएंगे, को कंप्यूटर पर डालने के बाद परीक्षा प्रारंभ होगी। कहने का मतलब है कि परीक्षा कंप्यूटर पर होगी, यूजर नेम और पासवर्ड जो आपका होगा वो परीक्षा केंद्र पर परीक्षा प्रारंभ के 10 मिनट पूर्व सभी अभ्यर्थी को आवंटित किए जाएंगे। यानी आपका यूजर नेम और पासवर्ड क्या होगा वो परीक्षा के समय ही आपको दिया जाएगा, वही यूजर नेम पासवर्ड डाल करके आप एंट्री करके जो है एग्जाम दे पाओगे। और प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक होगा, ये पता है आपको। बाकी जो गैजेट्स वगैरह है वो सारी चीजें नहीं ले जाना है। परीक्षा को जूता मोजा पहनकर परीक्षा केंद्र पर प्रवेश करना वर्जित है। चप्पल पहन के परीक्षा केंद्र में जाइएगा, वरना जूता मोजा लगा के जाएंगे तो खुलवा दिया जाएगा बाहर में, नंगे पांव आप जाओगे। परीक्षा जूता मोजा की जगह चप्पल पहनकर परीक्षा केंद्र में प्रवेश करेंगे, ज्यादा अच्छा है। अगर आप जूता मोजा पहन के आएंगे तो आपको चप्पल खरीद करके जाना पड़ेगा या खुले पांव आपको जाना पड़ेगा। प्रवेश पत्र में अंकित परीक्षा केंद्र, परीक्षा तिथि और समय आदि में परिवर्तन का दावा मान्य नहीं होगा। अगर आप कहोगे कि सर चेंज कर दीजिए, नहीं किया जाएगा। प्रवेश पत्र के विहित स्थान पर वीक्षक के समक्ष अभ्यर्थी को अपना हस्ताक्षर करना अनिवार्य होगा। यानी जो एडमिट कार्ड है उस पर आपको साइन करना होगा उसके सामने, ठीक है, घर से मत करके लेके जाना, वहां वीक्षक के सामने करना पड़ेगा, जो इन्विजिलेटर होगा उसके सामने। जब तक परीक्षा की अवधि समाप्त नहीं हो जाती तब तक किसी भी अभ्यर्थी को परीक्षा कक्ष छोड़कर चले जाने की बिल्कुल भी अनुमति नहीं होगी। चाहे आपके घर में कोई डेथ ही क्यों ना कर जाए, आप नहीं निकल सकते हो जब तक कि एग्जामिनेशन, भगवान ना करे ऐसा हो, मैंने एक कहा, एक टफ से टफ एग्जाम्पल लिया, ठीक है, तो ये आप नहीं छोड़ के जा सकते हो। परीक्षा कक्ष में सभी अभ्यर्थियों का बायोमेट्रिक उपस्थिति दर्ज कराई जाएगी। बायोमेट्रिक उपस्थिति के अंतर्गत सभी अभ्यर्थी को जो है अंगूठा वगैरह का निशान वगैरह देना पड़ेगा। ये सारी चीजें जो फॉर्मेलिटीज है वो सब कुछ आपको करना होगा। मैं लाइन बाय लाइन इसलिए पढ़ रहा हूं कि कोई चीजें जो है अगर मिस ना हो जाए, ठीक है, आपको दोबारा ये चीजें ना पढ़ना पड़े। एक वीडियो देख लो तो आपको सारी चीजें हो जाए, ठीक है, क्लियर। बाकी जो टफ चीजें होंगी वो मैं समझा दूंगा यहां पर। बाकी सारा देखिए, क्या मास्क वगैरह लेके जाना है क्या, तो परीक्षा कक्ष में अभ्यर्थी को बायोमेट्रिक उपस्थिति दर्ज कराई जाएगी। बायोमेट्रिक उपस्थिति के अंतर्गत सभी अभ्यर्थी को बाएं हाथ से अंगूठे का निशान दर्ज कराना होगा, साथ ही साथ वेब फोटो भी लिया जाएगा, ठीक है। परीक्षा नामांकन के वक्त परीक्षा कक्ष के बायोमेट्रिक उपस्थिति से मिलान कराया जाएगा। ये सब उनका अपना है कि वो क्या क्या करेंगे। बाकी है कि जो कोविड नियम नियम है उसका पालन करते हुए रहना होगा। मास्क लगाकर तथा हाथ में सैनिटाइजर करते हुए यात्रा करें एवं परीक्षा केंद्र पर उपस्थित होवें, ठीक है। तो कोविड 19 को ध्यान में रखते हुए अभ्यर्थी के लिए आवश्यक है कि सामाजिक दूरी बनाए रखें रखें, मास्क लगाकर तथा हाथ को सैनिटाइज करते हुए यात्रा करें एवं परीक्षा केंद्र पर उपस्थित होवें, ठीक है। यानी कहने का मतलब है कि मास्क लगाकर जाना है और सैनिटाइजर अगर हो तो बहुत अच्छा है, नहीं हो तो कोई बात नहीं है, ठीक है, लेकिन मास्क जरूर लगा के आप जाइएगा, वरना जाने नहीं दिया जाएगा। अभ्यर्थी को गतिविधि एवं परीक्षा संपूर्ण प्रक्रिया सीसीटीवी कैमरे पर वो लोग रिकॉर्ड करेंगे, अपना जो होगा वो करेंगे। बाकी चलिए कुछ और बता देते हैं, आपकी क्लासेस कहां पर चलेगी ये देख लीजिए। देखिए बहुत ही खेद के साथ कहना पड़ रहा है कि देखो पहले क्या हुआ था, हमने कहा था कि DREAM SEWAK YODHA पर क्लास चलाएंगे, लेकिन अच्छा खासा टाइम मिल गया तो हमारा जो पहले सीटेट वाला चैनल हमने बना रखा था जिसमें ऑलरेडी 2.73 के।
है ना, लगभग तीन हज़ार लोग यहाँ पर थे, है ना। सीटेट की एक दो वीडियो ही डाली गई थी, अभी तक इसमें क्लास शुरू भी नहीं है। तो हमने सोचा कि सारा जो टीचर है उसका क्यों नहीं एक ही पे करवा दें, एक ही चैनल पे करवा दें। तो आप अगर डीएलएड कर रहे हो या फिर आप अगर बीएड कर रहे हो, कहीं से भी कर रहे हो पूरे भारत में, हिंदी प्रदेश जहां जहां पे कर रहे हो, मध्य प्रदेश से कर रहे हो, बिहार से कर रहे हो, यूपी से कर रहे हो, झारखंड से कर रहे हो, कहीं से भी कर रहे हो आप, ठीक है, चाहे वो आप डीएलएड कर रहे हो, बीएड कर रहे हो, सबकी तैयारी यहीं पर होगी। सीटेट कर रहे हो, है ना, इसकी भी तैयारी होगी। और अगले साल से जो बीपीएससी टीईटी की परीक्षा होगी, चूंकि आप लोग सारे टीचर्स यहीं रहोगे जो टीचर बनने वाले लोग हैं, तो आपकी बीपीएससी टीईटी भी यहीं करवा देंगे, ठीक है। सारी तैयारी शुरू से अंत तक, टीचर बनने का पूरा सफर इसी चैनल पर आपका होगा। DREAM SEWAK TEACHERS के नाम से ये चैनल है। हो सकता है नहीं मिले क्योंकि अभी इस पर इस नाम के साथ वीडियो वगैरह नहीं डाला गया, ज्यादा कुछ इसमें ऐड नहीं हुआ है, तो मिलेगा नहीं आपको, थोड़ा सा दिक्कत होगा। आप एक बार टीचर चैनल लिख करके सर्च कर लेना, या मैं इसको आपको अपने जो टेलीग्राम ग्रुप है वहां पर आपको डाल दूंगा। तो जल्दी से सभी लोग DREAM SEWAK TEACHERS को जो है इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये सीटेट लिखा हुआ है ना, सीटेट की तैयारी ये हट जाएगी, अभी हमें टाइम नहीं मिला अपडेट करने का। तो आप DREAM SEWAK TEACHERS यही चैनल पर क्लास चलेगी। लोगो फिलहाल ये है, भविष्य में बाद में चेंज होगी, तो आप इसको अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपको डेली रात में जो है आपके लिए क्लास शुरू कर रहे हैं, रात में आपकी सेवन पीएम से नाइन पीएम तक लगातार क्लास चलेगी, भारत सीरीज जिसकी बात हमने कही थी, भारत सीरीज। और रात में के टाइम में हम लोग क्या-क्या डिस्कस करेंगे, आपका हिंदी डिस्कस करेंगे, जीके डिस्कस करेंगे, साइंस के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। बाकी जो सब्जेक्ट होगा जैसे मैथ और रीजनिंग रहेगा, वो आपको अलग टाइम जो है अगले एक दो दिनों में डिसाइड करके सर से बात करके फ्री क्लासेस जो है आपको इसी चैनल पर DREAM SEWAK TEACHERS पर डेली तीन चार घंटे की क्लास मिलेगी। दो घंटे तो रात में हमने सुनिश्चित कर दिया आपको, दिन में भी दो घंटे अगले एक दो दिनों के बाद जो है आपको, या फिर इक्कीस तारीख के बाद जो है बाईस तारीख से आपका जो है मंडे से दिन के टाइम में भी आपकी रीजनिंग और मैथ की क्लास को शुरू कर देंगे। Thank you so much. I hope कि इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा होगा। DREAM SEWAK TEACHERS की लिंक्स अगर आपको मिल जाए तो अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।